Hello friends, welcome to my channel Ambe kitchen. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज की मैं एक new recipe लेके आई हूँ जो बहुत ज़्यादा यम्मी एंड डिलीशियस है और जो ये सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते वो भी ज़रूर खाएंगे और उनको पता भी नहीं चलेगा आपने किससे बनाए हैं। तो चलिए इसे आज बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक lauki ले ली हूँ और lauki को मैं अच्छे से पहले पील कर लूँगी और उसके बाद वॉश कर लूँगी। वॉश करने के बाद जो ऊपर और नीचे के जो वेस्ट पार्ट होते हैं उसे थोड़ा थोड़ा सा मैं कट कर लूँगी। उसके बाद उसे कट कर लूँगी स्क्वायर में या एकदम फाइन चॉप कर लें, नहीं तो मिक्सी में थोड़ा लेट से पीसता है, अगर ज़्यादा फाइन चॉप करेंगे तो बहुत जल्दी पिस जाएगी। फिर मिक्सी जार में उसे डाल देंगे दो हरी मिर्च और दो लहसुन की कलियाँ और उसे पेस्ट बना लेंगे। उसके बाद मैं एक बड़ी बोल में उसे ट्रांसफ़र कर लूँगी। फिर उसमें डालूँगी एक चम्मच नमक और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और दो नहीं तीन चम्मच डालूँगी मैं चावल के आटा। और उसे इसमें आप चाहे तो बेसन भी ऐड कर सकते हैं, पर बेसन का कलर डालने से आपका कलर इसका चेंज हो जाएगा, पूरा पनीर जैसा नहीं दिखेगा और वो थोड़ा टेस्ट भी थोड़ा अलग सी हो जाएगी। तो उसे मैं डाल के मिक्स करके साइड रख दूँगी। और फिर एक बोल में ले लेती हूँ मैं दो टमाटर, जो कुछ साबुत होते हैं ना वो गरम मसाला वो ले लूँगी, जिसमें दालचीनी, तेज़पत्ता और छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, मरीच, जीरा ये सब ले ली हूँ। काजू ले ली हूँ थोड़ा सा, थोड़ा सा लहसुन ले ली हूँ, चार प्याज को डाल दी हूँ और एक चम्मच नमक डाल के बहुत सारा पानी डाल करके इसे साइड कर दूँगी। फिर मैं उसे बैटर को देख लूँगी, वो ठीक हो गया है, थोड़ा सा पानी सूख लेता है। उसके बाद एक कढ़ाई में क्या करूँगी, सारे मसाले जो पानी के साथ रखे थे वो मैं सारे ऐड कर दूँगी और एक पैन ले लूँगी। आपके पास अगर प्लेट हो खड़ी वाली साइड जो कॉर्नर जिसकी खड़ी होती है उस टाइप की वो ले लीजिए और उसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करके वो बैटर को डाल दीजिए और डालने के बाद उसे ढक दीजिए, अच्छे से फैला दीजिए और फैलाने के बाद ढक दीजिए। थोड़ी देर हाई फ्लेम पे रखिए, फिर लो टू मीडियम मतलब मीडियम फ्लेम पर ही 10 से 15 मिनट तक स्टीम कर लीजिए। तब तक उसका पानी आपके नीचे के जो मसाले वो भी पक जाएंगे और ये भी देखिए थोड़ा सा सूखा सूखा हो गया है और हमारे मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। अब क्या करेंगे, हम दोनों को पहले ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद ये सारे मसाले को हम पेस्ट बना लेंगे और वो जो हमने कट करके वो जो रखी थी उसे निकाल लेंगे, डिमोल्ड कर लेंगे और उसके बाद पूरी तरह से ठंडा कर लें, नहीं तो थोड़ी चिपचिपी होगी और उसे कट कर लेंगे। जैसे मैं पनीर को कट करती हूँ बिल्कुल उसी शेप में। देखिए कितना अच्छा बिल्कुल पनीर की तरह कट के रेडी हो गया है और बहुत ज़्यादा यम्मी भी बनती है इसकी सब्ज़ी, तो आप ज़रूर ट्राई करना। फिर हम ले लेते हैं एक पैन, पैन में दो चम्मच घी डाल देती हूँ और थोड़ा सा ऑयल डाल देती हूँ। अगर मैं पनीर की तरह बना रही हूँ तो उसी की तरह ग्रेवी बनाऊँगी, जिसमें मैंने एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून सूखी मिर्ची, वो जो कश्मीरी मिर्च होती है वो, गरम मसाला और जीरा मसाला और धनिया पाउडर वो सब डाल दी हूँ और कसूरी मेथी डाल दी हूँ। फ्लेम को लो ही रखें, लो फ्लेम पर इसे अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद क्या करेंगे, जो हमने पेस्ट बना के रखी थी ना, उसे एक छन्नी में डाल करके अच्छे से छान लेंगे। जिसका भी जो दालचीनी या कुछ भी ऐसा एक्स्ट्रा होगा ना पार्ट्स जो साइड हो जाएंगे और वो आपकी ग्रेवी में नहीं आएंगे। सबको ये चीज़ें पसंद नहीं आती है गरम मसाला की, इसलिए मैंने उसे पेस्ट सब कुछ कर दिया था और साइड कर लिया था। उसके बाद वो लो फ्लेम पर ढक करके उसे अच्छे से पकाते रहे, क्योंकि इस टाइम में जिसमें अगर आपने काजू डाली है ना और प्याज भी है तो ये ना थोड़ा ऊपर ऊपर की तरफ उछलता है, जिससे आपके स्किन जल सकते हैं। तो इसे ढक करके लो फ्लेम पर अच्छे से पका लीजिए। हमारे मसाले देखिए बिल्कुल अच्छे से पक गया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें मैं कर दूँगी पानी ऐड। पानी आप अपने हिसाब से देख लें। मैं इसमें लगभग वन से डेढ़ कप, वन एंड हाफ कप मैं इसमें पानी ऐड कर देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मिक्स करने के बाद आप इतना देख लें कि थोड़ा सा हमें इसे पकाना भी है, उसी हिसाब से इसमें पानी ऐड करें। और सबके घर में अलग अलग से ग्रेवी खाई जाती, कोई थिक, कोई कम खाते हैं, कोई ज़्यादा खाते हैं, उस हिसाब से मैंने उसे दूसरी तरफ रख दी हूँ बॉयल होने के लिए, जब तक वो मसाले ग्रेवी पक रहे हैं। और एक दूसरा पैन ले ले लेती हूँ, उसमें थोड़ा सा तेल डालूंगी, उसे अच्छे से गर्म कर लें। उसके बाद जो पनीर के टुकड़े कट कर रखे रखे थे, lauki ki paneer जो है उसे डाल दूंगी। और डालने के बाद थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल करके इससे अच्छे कलर इसका बहुत अच्छा हो जाएगा। और इसे पूरे हल्के हल्के हाथों से इसे पलट पलट दे, जो हर तरफ से थोड़ा सा ये सिक जाए, जिससे इसका टेस्ट और भी दोगुना अच्छा हो जाएगा। आप चाहे तो सीधे भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मगर मैं इसे स्लो फ्राई कर रही हूँ। और इसे अच्छे से देखिए, हमारा जो पनीर है, lauki का पनीर, वो हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हमारे उस दूसरी तरफ हमारी ग्रेवी भी अच्छे से बॉयल हो गई है, तो उसमें मैं डाल देती हूँ वही lauki ki paneer के टुकड़े और उसे डाल करके थोड़ी देर और ढक के मैं इसे पकाऊंगी। देखिए ये बिल्कुल अच्छे से बॉयल हो रहा है ना। इसमें डाल देती हूँ मैं वही lauki ki paneer जो है वो डाल देती हूँ। उसे डाल करके अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और मिक्स करने के बाद लो फ्लेम पर इसे ढक दें दस मिनट के लिए, जिससे सब्ज़ी तो हमारे सारे पके ही हैं, पर थोड़ा सा और भी अच्छा हो जाता है। ग्रेवी और वो जो पनीर है वो सारे एक दूसरे से अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो हमारे दस मिनट टोटल हो गए हैं। अब हमारे मसाले, सब्ज़ी सब कुछ बहुत अच्छे से हो गया है। इतना ही हमें थिक चाहिए, उसी तरह से हम इसे बना लिए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कितना ज़्यादा यमी एंड डिलीशियस बना है। और सच में ये किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने lauki से बनाया है। मुझे भी lauki पसंद नहीं है, पर मैं न्यू न्यू रेसिपी लाती रहती हूँ कि जिससे मुझे बनाने में और खाने में बहुत मज़ा आता है। और मेरा बेटा तो खा के बोलता था, मम्मी आज तो बहुत मज़ा लगा। और वो बिल्कुल अपने हाथ से खाया है, जो अभी छोटा है बिल्कुल अपने हाथ से खा के ख़त्म किया है। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much, take care and bye bye. मिलते हैं कल की रेसिपी में।